Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. कल बीपीएससी ने TRE 3 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। 1 to 5, 6 to 8, 9 10, 11 12 her level की भर्ती है। हालांकि अभी ऑफिशियल रिक्तियों का ऐलान नहीं हुआ है कि कितने पदों पर यह भर्ती है। तो आज बात करेंगे कि कितने इसमें पद हो सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट लगातार ये पूछ रहे हैं कि सीटेट में कितना मार्क्स होना चाहिए हमारा अदर स्टेट वालों के लिए, बिहार के लिए, तो उस पर भी बात होगी। साथ ही साथ अटेम्प्ट कैसे काउंट होगा, सिर्फ 3 मौके मिलेंगे या इसको बढ़ाया जा सकता है, आरक्षण इस बार कैसे मिलेगा। तो जो भी आपके डाउट हैं मैं यहाँ पर पूरी कोशिश करूँगा आपके सभी डाउट को क्लियर करने का, लास्ट तक बने रहिएगा। कल मैंने योग्यता एग्जाम पैटर्न वगैरह पर आपको जानकारी दे ही दी थी। N I O S D El Ed बाहर हो चुका है, बी एड 1 to 5 से बाहर है। 1 to 5 के लिए सी टेट पेपर 1 या बी टेट पेपर 1 और आपका डी एल एड या बी एल एड है तो आप एलिजिबल रहेंगे। 6 to 8 के लिए सी टेट पेपर 2 या बी टेट पेपर 2, साथ ही साथ बी एड या ग्रेजुएशन प्लस डी एल एड या बी एल एड वगैरह है तो आप एलिजिबल हैं। 9 10th के लिए एस टेट पेपर 1, 11 12th के लिए एस टेट पेपर 2 आप उत्तीर्ण होने चाहिए और कोई भी अपीयरिंग कैंडिडेट अलाउ नहीं है, चाहे सी टेट अपीयरिंग हो, डी एल एड अपीयरिंग हो, बी एड अपीयरिंग हो या एस टेट अपीयरिंग हो। ठीक है, अपीयरिंग को इसमें बाहर कर दिया गया है। एग्जाम पैटर्न की बात करें तो 150 नंबरों का आपका पेपर होगा, 1.5 घंटे का समय मिलेगा। प्राइमरी में 30 सवाल भाषा और 120 सवाल जीएस का होगा। भाषा में 30 में 9 नंबर लाना अनिवार्य होगा, तो भाषा अर्हता रखा गया है। 6 to 8, 9 10, 11 12 की बात करें तो यहाँ पर भाषा तो 30 सवाल होगा ही होगा, लेकिन यहाँ पर सामान्य अध्ययन के 40 और विषय से 80 सवाल पूछे जाएंगे। यहाँ पर भी भाषा में 30 में 9 नंबर लाना होगा। भाषा वाला जो नंबर है वो मेरिट में नहीं जुड़ेगा, मेरिट आपका 120 में ही बनेगा, लेकिन भाषा में 9 नंबर लाना अनिवार्य होगा। कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, सभी प्रश्न MCQ बेस्ड होंगे। और जो मिनिमम पासिंग नंबर था पिछली बार वो भी रहेगा, यानी कि सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए 40%, यानी 120 में 48 नंबर आपको लाना जरूरी होगा। इसके ऊपर ही मेरिट बनेगी। ये एक मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर है जिसे रखा गया है। सीटेट में कितना मार्क्स होना चाहिए इस पर बात कर लेते हैं। तो बी टेट 2017 में जो प्रावधान था, जो छूट था सीटेट पासिंग नंबर को लेकर, वो इस बार भी लागू रहेगा। तो कहने का मतलब ये है कि न्यूनतम 60% नंबर तो सीटेट या बीटेट में मांगा ही जाता है, यानी कि 150 में 90 नंबर। लेकिन यहाँ पर जो छूट है वो समझते हैं तो पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि बीसी, ईबीसी या आप इसे ओबीसी भी समझ सकते हैं, और सामान्य कोटि की जो महिला उम्मीदवार है उसको 55% यानी कि 150 में 82 नंबर। तो ओबीसी और फीमेल के लिए जो पासिंग नंबर है सीटेट या बीटेट में वो 82 नंबर है। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न हो जाता है छात्रों को, सामान्य कोटि की महिला अभ्यर्थी लिखा होता है और ऐसे में अदर स्टेट की महिलाओं को लगता है कि उनको भी 82 पर मौका मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर सामान्य कोटि की महिला लिखा है, सामान्य कोटि की बिहार की महिला तो लिखा नहीं है। ऐसे में 82, 83, 84 यानी 90 से कम नंबर जिनका सीटेट में होता है, अदर स्टेट की फीमेल आवेदन तो कर देती हैं, लेकिन बाद में समस्या होती है, कभी काउंसलिंग से रोका जाता है, कभी ज्वाइनिंग से, और कभी ज्वाइनिंग करने के बाद भी उन्हें बाहर किया जाता है। नोटिसें बार बार देखने को मिलती हैं। तो ये एक कन्फ्यूज़न है जिसे बीपीएससी ने अभी तक क्लियर नहीं किया है। TRE 1 में भी ये कन्फ्यूज़न था, TRE 2 में भी था, और इस बार भी सामान्य कोटि की महिला लिखा हुआ है। तो अदर स्टेट की महिलाओं का यदि 90 नंबर है सीटेट में तो ही आप सेफ हैं, नहीं तो बाद में आपको समस्या देखने को मिलेगी। ठीक है, अदर स्टेट के पुरुषों को तो 90 नंबर चाहिए ही, वो तो कंफर्म है। बिहार के भी पुरुषों को 90 नंबर चाहिए, बिहार के ओबीसी को 82 नंबर चाहिए, ये आपने यहाँ पर समझा। साथ ही साथ एससी, एसटी और निःशक्त कोटि के उम्मीदवार, यानी कि जो फिजिकली हैंडीकैप हैं, इनको 50% पर ही उत्तीर्ण माना जाएगा, यानी कि 75 नंबर पर ही उत्तीर्ण माना जाएगा बिहार के एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेट को। ठीक है, सीटेट या बीटेट में आपके 75 नंबर हैं तो भी आप एलिजिबल रहेंगे। ये विशेष छूट है जो बिहार के अभ्यर्थियों को बिहार सरकार देती है। और वर्ष 2012 से पूर्व नियुक्त और जो कार्यरत शिक्षक हैं बिहार में, वो दक्षता परीक्षा यदि उत्तीर्ण हैं तो उनको सीटेट या बीटेट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, वो अपने दक्षता परीक्षा के आधार पर ही आवेदन कर लेंगे। पूरा फॉर्म कैसे भरना है मैं आपको बताऊंगा 10 फरवरी को, तो उसके लिए आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कुल कितने इसमें पद हो सकते हैं, तो अभी तो ऑफिशियली ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन 25,390 जो नियोजित शिक्षक हैं वो TRE 1 और TRE 2 में परमानेंट हुए हैं, वो राज्यकर्मी का दर्जा प्राप्त किए हैं। तो ये जो सीट है नियोजित शिक्षकों का, जो मूल विद्यालय था वहाँ पर जो रिक्तियाँ बनी हैं वो है 25,390। हालांकि उत्तीर्ण हुए थे नियोजित शिक्षक लगभग 35,000, लेकिन 25,390 ने ज्वाइन किया है। तो ये रिक्तियाँ बन गई हैं और इसे TRE 3 में जोड़ा जा रहा है। सबसे अधिक 11,000 नियोजित शिक्षक प्राथमिक में ज्वाइन किए थे, उसके बाद फिर 6 to 8, 9 10 और 11 12th में। ये जो नियोजन वाले पद थे इसे अस्थायी किया जा रहा है और इसे बीपीएससी से भरा जाएगा। तो 25,390 ये पद हुए। इसके बाद जो फ्रेश रिक्तियां हैं और TRE 2 का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट वाला रिक्तियां हैं, इन सबको जोड़ा जाएगा। तो 15-16 हज़ार के आसपास खबर थी कि TRE 2 का सप्लीमेंट्री आएगा, हालांकि वो कितने बार आता वो तो अब कोई बता नहीं सकता क्योंकि आया ही नहीं। कोई 20,000 के आसपास बता रहा है। तो 26 और 20 देखें तो 46,000 होते हैं और इसके अलावा फ्रेश रिक्तियों को जोड़ा जा रहा है और यही टोटल रिक्तियां बनेंगी जो TRE 3 के तहत भरी जाएंगी। न्यूज़ 18 की माने तो 90,000 के आसपास TRE 3 के पद होंगे और अभी तक न्यूज़ 18 ने जो भी खबर दी है सबकी सब सही हुई हैं, तो इस पर भी आप विश्वास कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक ज़िले का रिपोर्ट आया है मुजफ्फरपुर से, तीसरे चरण की शिक्षक भर्ती के लिए इस ज़िले से कितनी रिक्तियां बनी हैं, इन रिक्तियों को ही फाइनल जोड़कर टोटल वैकेंसी आएगी। तो यहाँ पर वन टू फाइव के लिए तेरह सौ इक्यासी और उर्दू के लिए दो सौ छप्पन सीट हैं। वर्ग वाइज रिक्तियों की संख्या ऐसे ही हर ज़िले से रिक्तियाँ जुटाई जा रही हैं ताकि जो फाइनल वैकेंसी है वो प्रकाशित की जा सके। तो मानकर चल सकते हैं कि काफ़ी अच्छे खासे इसमें पद होंगे। सिक्स टू एट के लिए भी देख सकते हैं विषयवार यहाँ से रिक्तियाँ हैं, नाइन टेंथ के लिए, इलेवन ट्वेल्थ के लिए सब कुछ फाइनल किया जा रहा है। टोटल यहाँ पर देखिए एक न्यूज़ आर्टिकल है, बताया गया है कि सत्तासी हज़ार के आसपास यहाँ पर रिक्तियाँ होने वाली हैं। सबसे अधिक रिक्तियाँ उच्च माध्यमिक में होने की संभावना है। तो सत्तासी से नब्बे हज़ार, कहीं कहीं पर एक लाख की भी खबर है, ठीक है। और इसी बीच देख सकते हैं एक और न्यूज़ की तीसरे चरण में नया आरक्षण कानून लागू हो जाएगा। तो जो पचहत्तर परसेंट आरक्षण बिहार में नीतीश सरकार ने किया था कुछ समय पहले, वो आरक्षण वाला नियम इसमें लागू होगा, यानी कि 25 परसेंट ही अब यूआर की सीटें बची। इससे पहले T R E one, T R E two में 40 परसेंट you are की सीटें थी और 60 परसेंट आरक्षण था। तो 60 परसेंट से आरक्षण बढ़ाकर 75 परसेंट अब कर दिया गया है। इसी के साथ साथ जो अटेम्प्ट काउंट है उसको लेकर अपडेट ये निकल कर आ रही है कि अभ्यर्थियों ने विभाग से तीन की जगह पाँच अवसर देने की गुहार लगाई है। बीपीएससी ने साफ साफ बताया था कि तीन मौके मिलेंगे आपको टीआरई में बैठने का। बहुत सारे बच्चे टीआरई वन में बैठ चुके हैं और टीआरई टू में भी बैठ चुके हैं। अब टीआरई थ्री उनका आखिरी मौका है। खबर ये भी है कि टीआरई फोर भी होगा अगस्त में। तो जो तीनों भर्तियों में बैठा वो अगली भर्ती से बाहर हो जाएगा, वो आवेदन नहीं कर पाएगा। तो ऐसे में अभ्यर्थियों ने कहा कि दो और अवसर मिलने चाहिए और इस पर शिक्षा विभाग विचार भी कर रहा है। देख सकते हैं कि अभ्यर्थियों ने दो और अवसर की मांग की है और सूत्रों के हवाले से खबर है कि दो और अतिरिक्त मौके दिए जाएंगे। शिक्षा विभाग की ओर से जो पहली भर्ती थी उसके दौरान जो नियमावली बनाई गई थी उसमें तीन मौके का जिक्र था। इधर अभ्यर्थी सोशल मीडिया पर कई प्लेटफॉर्म पर पांच अवसर का अभियान चला रहे हैं। तो मे बी दो और अतिरिक्त अवसर मिल सकते हैं, लेकिन अभी तक इसको लेकर कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आई है। फिलहाल आप लोग टी आर ई थ्री दीजिए, मौके को लेकर परेशान ना हो, क्योंकि टी आर ई थ्री में तो सब लोग एलिजिबल हैं ही हैं। मौके सरकार आगे इसमें ज़रूर बढ़ाएगी। एक और इम्पोर्टेंट जानकारी ये है दोस्तों कि आवेदन यदि आपने एक बार कंप्लीट कर दिया तो आप उसमें करेक्शन नहीं कर सकते। कोई भी करेक्शन या एडिट का ऑप्शन बीपीएससी नहीं देगा। यदि आपके फॉर्म में कोई गलती हो गई तो फिर आपके पास एक ही ऑप्शन बचेगा, आपको आवेदन अपना रद्द करना होगा। एक ऑप्शन आपको मिलेगा लॉगिन करने के बाद कैंसिल रजिस्ट्रेशन का, तो आप वहां से अपने आवेदन को कैंसिल करेंगे, फिर से आप अपना आवेदन करेंगे उसी मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और सभी डिटेल्स के साथ। जो आप आवेदन निरस्त करेंगे उसका पैसा भी आपको नहीं मिलेगा, दोबारा आवेदन करने पर राशि वापस नहीं होगी, वो पैसा आपका चला जाएगा। तो ध्यान से फॉर्म भरना है, हड़बड़ी में गड़बड़ी नहीं करनी है। तो यही कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी आज के इस वीडियो में। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.